दोस्तों, जब भी हम बात करते हैं मोटापे की तो हमारे दिमाग में एक ही तस्वीर आती है, जिसके अंदर एक व्यक्ति है या फिर एक महिला है जिसका पेट फूला हुआ है, उसके बट्स बाहर की तरफ निकले हुए हैं और जांघें बहुत ज्यादा बड़ी हो चुकी है। और ये सच भी है। जब हम नॉर्मल लाइफ में देखते हैं तो हमारे शरीर में यही तीन ऐसे अंग हैं जहां पर फैट ज्यादा से ज्यादा जमा होता है। आज मैं आपको किचन में मौजूद तीन ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा जो आपके हार्मोन्स को बैलेंस करने में मदद करेगा, आपके मोटापे को कंट्रोल करेगा। आयुर्वेद में कहा गया कि अगर इन तीन चीजों को रात को पानी में भिगोकर सुबह लेते हैं तो मोटापे में बहुत फायदा करेगा। आपके शरीर के अंदर जो जमा चर्बी है वो रिड्यूस होने लगेगी और आपका पूरा शरीर डिटॉक्स हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन सी वो चीजें और कैसे इसे तैयार करना है। रेमेडी के बारे में जानने से पहले दोस्तों, अगर आपने अब तक Rudra Home Remedies को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के हेल्थ अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें सबसे पहले चीज जो लेनी है वह है मेथी दाना, जिसको फेनुग्रीक सीड्स भी कहा जाता है। इसके अंदर कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जिसकी वजह से ये शुगर को भी कम करता है और साथ ही साथ आपके शरीर के मेटाबॉलिज्म को भी बेहतर बनाता है। जब आपका शरीर का मेटाबॉलिज्म बेहतर होगा तब आपका शरीर के अंदर जो ऊर्जा है वो तेजी से बनेगी, खाना जल्दी से पचेगा, खाना जमा नहीं रहेगा तो आपका पेट और आपका शरीर एकदम सुडौल और फिट रहेगा। यहां पर हम दूसरी चीज इस्तेमाल करेंगे, वह है अजवाइन। अजवाइन को वेट लॉस में बहुत ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है। इसके अलावा ये हार्मोन्स को भी बैलेंस करता है। अगर आपको लगता है कि आपका शरीर के तीनों हिस्सों में ही फैट ज्यादा जमा है तो आपको अजवाइन का प्रयोग करना चाहिए। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है मैं आपको आगे बताऊंगा। अब यहां पर तीसरी औषधि है, वह है पीपली। देखिए, यह है छोटी पीपली। बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, ध्यान से देख लीजिए। ये आपको किसी भी आसपास के मसाले की दुकान में मिल जाएगी, बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप ज़्यादा नहीं, 50 ग्राम के आसपास ले आइएगा। ये जो पीपली है ये बहुत ही इफेक्टिव होती है वेट लॉस करने में। पीपली का काम होता है दोस्तों शरीर से कफ को कंट्रोल करना, और कफ प्रधान शरीर में ही मोटापा सबसे जल्दी आता है। कहने का मतलब है आयुर्वेद में बताया गया है कि कफ का सबसे भयंकर रोग मोटापा है और ये पीपली कफ को ही कंट्रोल करने का काम करता है और इससे आपका मोटापा जो है तेजी से कम होगा। हम इन तीन औषधियों को मिलाकर बनाने वाले हैं चमत्कारी वेट लॉस रेमेडी, जो आपके पेट, बट्स और थाइस के फैट को रिड्यूस करने का काम करेगा, एक्स्ट्रा बॉडी फैट को कम करने का काम करेगा। इस रेमेडी के अलावा मैं एक और औषधि के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही इफेक्टिव होता है वेट लॉस करने में। तो सबसे पहले इस रेमेडी को तैयार करते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक गिलास पानी। पानी थोड़ा गर्म कर लीजिएगा, यानी कि गुनगुना होना चाहिए। जब आप रात को सोने जाए तब इस रेमेडी को तैयार करके आपको रख लेना है। आपको इसमें डालना है आधा चम्मच मेथी दाना। मेथी को हम यहाँ पर कूट कर इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से कूट लीजिएगा खरल में और इस पानी में ऐड कर दीजिएगा। अब हमें लेना है आधा चम्मच के बराबर अजवाइन और लेना है आधा चम्मच पीपली।
पिपली को भी आप कूटकर इस्तेमाल कीजिएगा। अब इन तीनों ही औषधियों को भिगोकर ढक कर रात भर के लिए छोड़ दीजिए और सुबह जब भी आप उठें तो सबसे पहला काम आपका होना चाहिए दो से तीन गिलास पानी पीना। जी हाँ, जितना ज्यादा पानी पी सको पी लेना, इससे आपका पेट अच्छे से साफ होगा और गुनगुना पानी पियोगे तो ज्यादा बेहतर होगा। सुबह फ्रेश होने के बाद इस पानी को गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद इसे छान लेना है और इस पानी को आपको गुनगुना ही सिप सिप करके पी लेना है। अगर आपको लगता है कि आप इसे नहीं पी पा रहे हो, कड़वा लग रहा है, तो आप इसमें थोड़ी सी मात्रा में गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। आप थोड़ी सी मात्रा में गुड़ या फिर इसमें शहद भी मिला सकते हैं। और जो डायबिटीज पेशेंट हैं उन्हें मीठे का इस्तेमाल नहीं करना है। इसे लेने से आधा घंटा पहले और आधा घंटे के बाद तक आपको कुछ भी दूसरा खाना पीना नहीं है। इसके अलावा दूसरी चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वह है 16 साल से ऊपर का कोई भी एज ग्रुप का व्यक्ति इसे फॉलो कर सकते हैं और कम से कम आपको इसे दो से तीन महीने तक फॉलो करना है। आप चाहो तो छह महीने तक इसे ले सकते हो। बहुत ही जबरदस्त काम करता है दोस्तों, यकीन मानिए इसे लेकर देखिए, आप अपना वजन कम होते हुए, वेट लॉस होते हुए खुद अपनी आंखों से देखोगे। इसे लेने के साथ साथ फिजिकल एक्टिविटी जरूर रखिएगा। मीठा नहीं खाना है, जंक फूड, मैदे वाली चीजें खाना बिल्कुल बंद कर दीजिए। और साथ में दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया था कि एक औषधि और है जो हार्मोन्स को बैलेंस करता है, वो है दोस्तों अलसी के बीज। जी हाँ, फ्लैक्स सीड्स। फ्लैक्स सीड्स को भी आप डाइट में शामिल कर लीजिए, इससे आपका हार्मोन्स बैलेंस में रहेंगे और आपको इसके अलावा बहुत से फायदे भी इससे मिलते हैं। तो अलसी लेना कैसे है? देखिए, अलसी को आप दो से तीन तरीकों से ले सकते हैं। आप अलसी को भून लीजिए और भुने हुए अलसी को थोड़े से मिश्री के साथ चबा चबा कर यूं ही खा लीजिए, या फिर अलसी को भूनकर इसका पाउडर बनाकर दही के साथ ले सकते हैं, गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, शहद के साथ ले सकते हैं। जैसे भी चाहे आप उस तरह से अलसी दो चम्मच की मात्रा में रोजाना जरूर लें, दिन में कभी भी ले सकते हैं। तो यह है दोस्तों रेमेडी जिसका इस्तेमाल करने से आपका वजन बहुत ही तेजी से कम होगा। इसका इस्तेमाल जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप कब से शुरू करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आप इस वीडियो को कहां से, किस शहर से, किस गांव से देख रहे हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलता हूं अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद।